एक और दर्शक इस वक्त हमारे सा जुने हैं उनसे हम बातचीत करते हैं, हलो? हलो? आप हमें सुन पारें? हलो? हाँ जी, नमस्कार जी, नाम बताएं? मैं नमस्कार, राजेश बात कर रहा हूँ राजेश जी, पूछी अपना सवाल मैं राकिम साफ से बात करने थी राजेश जी आदा, बताएए सर, मेरे को ना अपनी मम्मी के लिए वो चीए था आपका चमन प्राज जीश जीश जो हता है सर माजू नार के अचिए माजू नार के अचिए था सर, मम्मी के लिए जी सर, खासी के लिए चीज ठीके ठीके किदर से मिलेगा सर, वो बहुत मुश्किल हो रही है मिलने राए कहीं से भी सर ठीके ठीके जब बिटा देखो थोड़ा वेट करना पड़ेगा माजी उनार केर इम्यूनिटी की दवा है और ये लोगों पता चल चुका है कि इम्यूनिटी के बगएर इस वक्त पूरी दुनिया में भारत में जिन्दा रहना मुश्किल है तो आप अपना आरडर हमारे हैर्पलाई नमर पर लिखवा दे बहुत जल भेड़ दे जागा इसके डिमार्ड इतनी बढ़ गई कि हम इसको तयार नहीं कर पा रहे पूरी तरह लेकिन दस पंदादे इंतिजार अगर कर सकते है तो कोई भी दवा मिल सकती है इस वक्त क्योंकि इम्यूनिटी में ये माजून आरकेर सबसे आगए है और हर शक्स ने एक खुराक खानी शुरू कर दिये जितने भी हमारे वीवर्स है तो आप लिखवा दीजे आपको पहुँचेगी जरूर और असली पहुँचेगी और मम्मी को क्या और जो भी घर में हैं बच्चे हैं तो आदा चमच बड़े हैं तो एक खुराक जरूर खाए इस वक्त अपनी जान बचाना बहुत जरूरी है बचेंगे तो विकास होगा तरक्की होगी नौकरी होगी और सेहत होगी तो जान बचाना बहुत जरूरी है राजणी दिली से अशुक जी ले हमें कॉल किया है अशुक जी क्या सवाल करना चाहते हैं मैं मुझे हाकिम साफ से बात करनेए जी जी अधा बता ये भाई सेर मुझे ये मालूम करना था कि आप जो शिलाजीद के बाएं बताते रहते हैं मेरे पास शिला जीट है अच्छी मात्रा में मेरे पास है तो उसको लेनी का丁षा है वह देखिए शिला जीट आदा ग्राम से ज़्यादा एक दिन में नहीं ले सकते हैं और शिला जीट असली है इस की पington來了 आपको नहों, बड़ी मातरा में है, कोई बात नहीं, असली होनी चाहिए, असली तो आदा गिराम से ज्यादा नहीं ले सकते, नकली तो आप अगर एक किलो भी खा लें तो कोई फाइदा नहीं, हम लोग भी शिलाजीत बनाते हैं, और इस वक्त एक खुराक अगर आप इस ला नहीं, इम्मुनिटी बढ़ा सकते हैं, जितने पड़े लोग हैं, सब ओ लेते हैं, आदा गिराम मैं भी लेता हूँ, कभी-कभी, हमारे हैं तो खर ये बनती है, तैयार होती है, सुलिमानी शिलाजीत, नहीं मेरे नाम से ही बनती है, लिक्विट फार्म में हैं, आदा गिर शंकर जी सवाल करें, सवाल करें, किसे मिरा नो बजन बट लता बढ़ गया, जी, समझ गया है, वजन बढ़ गया है, काफी जाद, वजन बढ़ गया है, जी, एसविडिटी की परशानी रहती है, साथ में बीपी की निक्तात है, उम्र कितनी है आपकी, 41 साल, मों भी 105 किलो जी वजन बढ़ गया तो ये एसलिटी तो बढ़ेगी ये बीपी तो आएगा फिर दिल का मरज आएगा फिर दिमाग का मरज आएगा फिर जोडों का दर्द का मरज आएगा तो दूड़ों का दर्द का मरज आएगा तो दूड़ों का दर्द का मरज आएगा तो दूड़ों क क्या है कि पैदल चलना एक घंटा मेरी तरफ से आपको मुफ्त से एक घंटा जरूर चले और ठंडा पानी छोड़ दे गरम पानी पांच बार पिए और अपनी पत्नी जो भी खाना बनाते हैं उनसे कहिए कि खाने में इतना सारा लहसन और इतना ही अद्रक डाले हमारी पत्नि यहां बड़ी कंजूस होती है इतना सारा लहसन तो यह करें इससे भी आप ठीक हो सकते हैं और बाकाइदा काफी वज़न हो रहा है तो मैं नसका भी बतायता हूं देखिए एक नमक आता है नमक जैतून यह रसायन होता है जैतून का इसको आप लेले सो दूसो ग्राम और आ समकीन नहीं होता है अधर गिराम एक गिलास पानी मिलाएं एक या दो नीवू निचोड़ें और पी लिया करें दिन में एक बार या दो बार एक घंटा पैदल भी चलें गरब पानी पीएं चंतुलित आहार भी खाएं एक महीने में चार-पांच किलो वजन जा सकता है अग सफीना आप देखिए समझ लें नुसके को बहुत आसान है और किड्नी में तो कितनी भी बड़ी पत्री हो निकल सकती है अगर आप समझ लें अभी मैं एक नुसका बता रहा था चर्वी काटने का नमक जैतून का नमक जैतून सो दो सो गिराम ले ले लें और एक गिलास पा पानी में आदा गिराम डालें और अब इसमें आपको एक या दो लीबू ने चोड़ने है ठीक है यह पी लिया करिये दिन में एक बार या दो बार और जब भी पानी पीएं यह यह पानी लीबू वाला पानी और जैतून के नमक वाला पानी तो इसमें इसके बाद आप दो गिलास और पानी पीना है बस ये फरक है हिकमत में नसका कितना इस्तमाल करना है कैसे इस्तमाल करना है कब इस्तमाल करना है किस चीज के साथ करना है ये बहुत बड़ी हिकमत होती इसी को हिकमत कहते हैं दवाएं तो आप भी जादा जानते हैं और लेकिन इसको कितना कैसे कब इस्तमाल करना किस चीज के साथ इस्तमाल करना है ये बात एहम है तो आप ये लेंगे तो आपकी पत्री रेजा रेजा करचा करचा होके बहुत बारीक पाउडर बनके निकल जाएगी दो टीन गिलास पानी इसलिए बता रहे हैं जब हम जादा पानी एक साथ पीते हैं कभी पीकर देखना आप तीन-चार गिलास पानी तो पिशाब आएगा दो गंटे बाद और इतना तेज आएगा कि बरदाश नहीं होता वो जो दवा है जाकर उसको पाउडर बनाती है और उसका पिशाब का फोर्स उसे बाहर निकाल देता है तो आप इस तरह से इस्तमाल करें आपको फाइदा मुम्किन है एक और दर्शक है हमारे साथ हलो हलो हाँ जी नमस्कार जी नाम बताए हाकीम साथ से बात करनी है जी जी बताई मैं सुन रहा हूँ कौन साथ बात कर रहा है हाकीम साथ मैं बात कर रहा हूँ यहां से एमपी से जी जी बताईए मेरे ना प्रिट में बड़ी तकलीफ है अक टाइम से अच्छा क्या बता है डॉक्टर ने क्या बता है खाना खाना पच्टा नहीं है खाना उपर आता है और बड़ी तकलीव है पेट की लिदर में मेरे दिक्कत है और टाइजस नहीं होता है मोशन नहीं ठीक से आते और सकिन में भी दिक्कत है पूरी ऐलर्जी इतनी है कि मैं परे कराते हुई देड़ सो साल अच्छा मैं समझा देड़ सो साल अमर क्या है आपकी मेरी उमर है जी 69 साल चा मुझसे छोटे हैं आप अच्छा देखिए एक ऐसा नस्खा भी मैं जानता हूँ जिससे आपकी बताई हुई तमाम समस्यां का निदान मुम्किन है चाहे ऐलर्जी हो चाहे अपच की प्राबलम हो चाहे कब्स हो चाहे मोशन सही नहीं आते हो चाहे खाना उपर को आता हो और चाहे मेदा खराब हो चाहे आतों में सूजन हो चाहे किड्नी में प्राबलम हो चाहे लीवर में प्राबलम हो ये बड़ा कीमती नस्खा है लेकिन आ ना पांच सो ग्राम लेके पाउडर बना लें और इसमें सो या डेर सो ग्राम देखिए एक फल आता है खाड़ी के मुलकों में जिसको कहते हैं सैतून इसका आईल भी इस्तमाल होता है इसका सिरका भी इस्तमाल होता है इसका एस्टेक निकाल लेते हैं एस्टेक मतलब रसायन जो हम नमक सैतून के नाम से जानते हैं असान जबान में लेकिन इंगलिष में अस्टेक कहते हैं और हिंदी में रसाइन यह सो जडिर सो गिराम मिल जाए आपको तो इस मेठी के साथ पौडर बनाए और अदा अदा गिराम आदा आदा चम्मच, छोटा चाय का चम्मच, दो या तीन बार खाएं दिन में, खाने से पहले या खाने के बाद, आप देखेंगे कि आपको ऐसा लगा दो चार दिन में ठीक होगा, लेकिन ये पूरा खतम करना है आपको, और आप इसे इस्तमाल करेंगे तो आपकी तमाम सम का निदान मुम्किन है. इसका कुछ घर्लों निश्के हैं, इसकी वैसे ठीक हो पाएं. जे. कितनी एज है आपकी? एज है 46. दिए यूनानी आपको ऑपरेशन की सला नहीं देती, इस सला ये देती है कि आप जो भी जिस मौंडे में, जिस हाथ के मौंडे में आपको दर्दे, उसका इस्तमाल भारी कामों में ना करें. और वो भी कुछ दिन. और इसके लिए दवा भी है और घर्लों निश्का भी है. घर्लों निश्का गौंड सिया असली मिल जाए आपको. असली लेना है. आदा ग्राम सुबा, आदा ग्राम शाम. पानी या बगर चर्बी के दूद्ध या जूस से लें. और लेकि फाइदा तो आपको शायद एक ही महिने में हो जाए लेकिन जो सौ ग्राम गौंड आप लें उसको खतम होने तक खाएं. और अगर यह नहीं मिलें, यह नकली बहुत मिलता है. असली आप लेना. कड़वा होता है, काला होता है, काला गौंड कहते हैं, इसे गौंस होता है. और यह दवा लें, तो दवा एक है, कैपसुल टी के है, टी फोर टाइगर. यह सुबह शाम एक एक कैपसुल खाएं, जो भी आसानी से मिल जाए, आप इस्तेमाल करें और आपका ठीक होना मुम्किन है. संजे जी का कॉल इस वक्त हमारे साथ, वो जुड़े हुए है, कॉल आया है, उसे बातचीत करते हैं. संजे जी स्वावत है, सवाल पूछ सकते हैं आप. अलो? जी, सवाल पूछें. आदाव हो किन साथ? संजे जी, आदाव. जी, मैं कहरा हूँ कि मेरा बजन बहुत ज्यादा है, करीबर मेरा चैनलिंग नो उदन है, और मेरी हाइड है साथ चार फुट. जी, उमर भी बता दीजे, संजे जी. उमर मेरी है, सप्टेस साथ. लेकि साथ चार फुट, जो है, इसमें ये बजन काफी है. और अगर आपकी पत्नी बहुत अच्छी भी हो, तो उससे भी वजन हमारा बढ़ जाता है, तरह तना के खाने खिलाती है. तो आपकी पत्नी अगर मेरी बात सुन रही है, तो मैं उनसे कहना चाहूँगा कि बहुत जाकेदार खाने ना बनाएं, और लिमिटेड दे इने, ये इनके साथ दुश्मनी है, अगर साड़े चार फिट में इतना वजन है, और खाना खिलाएं इने जरूर, लेकिन ऐसा खा तो वहीं रुख जाएगा, और गरम पानी पांच बार इनको परोसा करें, और एक घंटा पैदल चला करें, और उसके भी हैं, आप दवाएं भी ले सकते हैं, और जैतून का नमक आदा गिराम पानी में मिला कर, रोजाना एक नीवू के साथ पिया करें, सुबा और शाम तो पेट की समस्या के बारे में बो दवाब पूछना था, पेट की समस्या, क्या होता है, क्या तकलीव है, मतलब दर्द यह जब हो जाता है दर्द हो जाता है एज कितनी है जहाँ हमार इचादे चीक अच्छा देखिए अभी बहुत काम उमर है और एक वो आता है बेल का मुरब्बा अभी बेल पत्थर तो चली नहीं पत्थर बेल या बेल पत्थर कहते हैं में कोवेट कहते हैं तो अभी मिलेगा बेल का मुरब्बा यह आईरवेद और यूनानी की दुकाने होती है मेडिकल स्टोर उससे आप ले ले और एक एक इसका पीस तीन चार इंच का सुबह खाली पेट खाया करें और पानी पी लिया करें और इससे आपको फायदा होना मुमकिन है किसी दुबा की ज़रूत नहीं आप इसे इस्तमाल करें और फायदा उठाए है